नमस्कार दोस्तों, जीके विद अजीत में आपका स्वागत है। दोस्तों मैं इसमें आपके लिए Science का एक टेस्ट पेपर लेकर आया हूं इस वीडियो में। अगर आपका आज Science का टेस्ट होता और आप एग्जाम में बैठे होते तो 30 क्वेश्चन के इस सेट पेपर में आप कितना स्कोर कर पाते, ज़रा चेक करिए। अपना स्कोर अपने नाम के साथ में लास्ट में ज़रूर शेयर करिएगा। स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन। सबसे पहला क्वेश्चन ये रहा स्क्रीन पर, मोलस्क समुदाय के जंतुओं के कवच का अध्ययन क्या कहलाता है? राइट आंसर क्या हो जाएगा बताइए। चलिए देखते हैं, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा कॉन्कोलॉजी, ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है ये रहा स्क्रीन पर, फैराडे का नियम किससे संबंधित है? राइट आंसर क्या है बतलाइए। चलिए देखते हैं, तो फैराडे का नियम विद्युत अपघटन से संबंधित है, ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर हो जाएगा, विद्युत अपघटन से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है ये रहा स्क्रीन पर, यदि जल का प्रदूषण वर्तमान गति से होता रहा तो अंततः क्या होगा? राइट आंसर क्या बताइए। चलिए देखते हैं, तो यदि जल का प्रदूषण वर्तमान गति से होता रहा तो अंततः जल पादपों के लिए ऑक्सीजन के अणु अप्राप्य हो जाएंगे और पौधा, पौधे, पौधे जो हैं वो नष्ट हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है, केसर संबंधी, कैंसर संबंधी रोगों का अध्ययन क्या कहलाता है बतलाइए। चलिए देखते हैं, तो कैंसर संबंधी रोगों का अध्ययन जो है ऑन्कोलॉजी कहलाता है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है, लोहे के ऊपर जिंक की परत चढ़ाने को क्या कहा जाता है? राइट आंसर क्या है बतलाइए। चलिए देखते हैं, तो लोहे के ऊपर जिंक की परत चढ़ाने को गैल्वनाइजेशन कहा जाता है। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है ये रहा स्क्रीन पर, सूर्य से आने वाले हानिकारक पराबैंगनी विकिरणों से क्या होता है? राइट आंसर क्या है बतलाइए। चलिए देखते हैं, तो सूर्य से आने वाले हानिकारक पराबैंगनी विकिरणों से त्वचा का कैंसर होता है। ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से कौन अर्धचालक नहीं है? तो आर्सेनिक जो है अर्धचालक नहीं है, यह एक जल प्रदूषक तत्व है। जर्मेनियम, सिलिकॉन, सेलेनियम ये सभी अर्धचालक होते हैं, ट्रांजिस्टर बनाने में इनका प्रयोग होता है। ये क्वेश्चन आता है एग्जाम में। अगला क्वेश्चन देखते हैं, जीवाणु की खोज किसने की थी? राइट आंसर क्या है बतलाइए। चलिए देखते हैं, तो जीवाणु की खोज ल्यूवेन हॉक के द्वारा की गई थी। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है, इलेक्ट्रिक सर्किटों को जोड़ने के लिए प्रयुक्त किए जाने वाले टांके में क्या होता है बतलाइए।
चलिए देखते हैं। तो इलेक्ट्रिक सर्किटों को जोड़ने के लिए प्रयुक्त किए जाने वाले टांके में शीशा और टिन होता है। राइट आंसर हो जाएगा शीशा और टिन की मिश्र धातु होती है जिसे बोलते हैं सोल्डर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। अतिचालक का लक्षण क्या है बतलाइए। चलिए देखते हैं अतिचालक का लक्षण क्या होता है। उच्च पारगम्यता, ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। ये रहा स्क्रीन पर। डीएनए संश्लेषण का प्रतिपादन किसने किया था? राइट आंसर क्या है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो डीएनए संश्लेषण का प्रतिपादन कॉर्नबर्ग ने किया था। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। ये रहा स्क्रीन पर। मनुष्य के वातावरण को सुधारने से नस्ल सुधारना क्या कहलाता है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो मनुष्य के वातावरण को सुधारने से नस्ल सुधारना यूथेनिक्स कहलाता है। ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। घरेलू विद्युत उपकरणों में प्रयुक्त सुरक्षा फ्यूज तार उस धातु से बनी होती है जिसका, इन चार ऑप्शन में से राइट आंसर क्या हो जाएगा बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो घरेलू विद्युत उपकरणों में प्रयुक्त सुरक्षा फ्यूज तार उस धातु का बना होता है जिसका गलनांक कम होता है। ऑप्शन नंबर ए गलनांक कम होता है, प्रतिरोध उच्च होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। निम्नांकित में से कौन अधिकतम ध्वनि प्रदूषण उत्पन्न करता है? राइट आंसर क्या है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो निम्नांकित में से जेट उड़ान, वायुयान जो है, जेट उड़ान जो है, ये बहुत ही ज्यादा ध्वनि प्रदूषण उत्पन्न करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। घाव का अध्ययन क्या कहलाता है? राइट आंसर क्या है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो घाव का अध्ययन ट्रोमेंटोलॉजी कहलाता है। ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर हो जाएगा। घाव का अध्ययन ट्रोमेंटोलॉजी कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। शुष्क शैल क्या है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो शुष्क सेल एक प्राथमिक सेल कहलाता है। ऑप्शन नंबर ए सही उत्तर हो जाएगा। नॉर्मली आप जो सेल यूज करते हैं शुष्क सेल की कैटेगरी में आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। डीडीटी क्या कहलाता है? राइट आंसर क्या है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो डीडीटी एक अजैव अपघटनीय प्रदूषक है। राइट आंसर हो जाएगा नॉन बायोडिग्रेडेबल प्रदूषक पॉल्यूशन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन के लिए सही उत्तर हो जाएगा। सी ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा, अजैव अपघटनीय प्रदूषक, option number C. Next question देखते हैं क्या पूछा गया है। हिस्टोलॉजी किससे संबंधित है? राइट आंसर क्या बतलाइए।
चलिए देखते हैं। तो हिस्टोलॉजी में ऊतक का अध्ययन करते हैं, ऑप्शन नंबर ए टिश्यूज का अध्ययन किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। यदि किसी तार की त्रिज्या आधी कर दी जाए तो उसका प्रतिरोध कितना हो जाएगा बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो यदि किसी तार की त्रिज्या आधी कर दी जाए तो उसका प्रतिरोध जो है 16 गुना हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। वायु प्रदूषण के फलस्वरूप लोगों को फुफ्फुस कैंसर से अधिक ज्यादा खतरनाक कौन सा रोग होता है? राइट आंसर क्या बताइए। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा वात स्फीति, मतलब सांस लेने में प्रॉब्लम। तो वायु प्रदूषण में फेफड़ों के कैंसर से भी ज्यादा खतरनाक रोग होता है सांस लेने में प्रॉब्लम। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। लोहे की खदानों में काम करने वाले मजदूरों में लोह सकितमयता रोग होने का कारण क्या है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा सिलिका। तो शरीर में सिलिका की अधिकता होने के कारण लोहे की खदानों में काम करने वाले मजदूरों में लोह सकितमयता रोग होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। ये रहा स्क्रीन पर। किसी चालक के सिरों के बीच विभवांतर उसमें बहने वाली धारा के समानुपाती होता है, ये नियम किसका है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ये ओम का नियम है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ओम का नियम है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है ये रहा स्क्रीन पर। उर्वरक के अत्यधिक प्रयोग से क्या होता है? राइट आंसर क्या है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो उर्वरक के अत्यधिक प्रयोग से मृदा प्रदूषण, जल प्रदूषण और वायु प्रदूषण, ये तीनों चीजें होती हैं। ऑप्शन नंबर डी ये सभी आंसर सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है ये रहा स्क्रीन पर। निम्नलिखित में से कौन सा वायु प्रदूषक मनुष्य में रक्त दाब को बढ़ा देता है तथा हृदय संबंधी रोग पैदा करता है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा कैडमियम। ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर हो जाएगा कैडमियम। तो कैडमियम वायु प्रदूषक मनुष्य में रक्तदाब को बढ़ा देता है और हृदय संबंधी रोग पैदा करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। घरों में लगे पंखे बल्ब आदि कैसे लगे होते हैं? राइट आंसर क्या बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा समांतर क्रम। ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर हो जाएगा। घरों में लगे पंखे बल्ब आदि जो हैं समांतर क्रम में लगे होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। भूमिगत जल को दूषित करने वाले अजैविक प्रदूषक क्या कहलाते हैं? राइट आंसर क्या बतलाइए।
चलिए देखते हैं। तो भूमिगत जल को दूषित करने वाले अजैव वायु अजैव प्रदूषक जो है आर्सेनिक है। ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। मिनी माता महामारी जिसके कारण 1965 में जापान में अनेक लोग मरे थे, पानी में किसके प्रदूषण के कारण हुई थी? राइट आंसर क्या है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा पारे की अधिकता के कारण। पानी में पारे की अधिकता के कारण महामारी के रूप में मिनी माता रोग हुई थी, रोग हुआ था जो 1965 में, जिसके कारण जापान में अनेक लोग मारे गए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। ऑर्निथोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो ऑर्निथोलॉजी में पक्षी विज्ञान का अध्ययन करते हैं। ऑप्शन नंबर ए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। एक सामान्य शुष्क सेल में विद्युत अपघट्य क्या होता है? राइट आंसर क्या हो जाएगा बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो अमोनियम क्लोराइड विद्युत अपघट्य के रूप में एक सामान्य शुष्क सेल में उपयोग होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये रहा स्क्रीन पर। एक तार की लंबाई एल मीटर है, तार को खींचकर उसकी लंबाई टू एल मीटर कर दी जाती है, तो तार का प्रतिरोध कितना हो जाएगा बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा पहले का दो गुना। ऑप्शन नंबर ए सही उत्तर हो जाएगा। एक तार की लंबाई एल मीटर है, तार को खींचकर उसकी लंबाई टू एल मीटर कर दी जाती है, तो तार का प्रतिरोध पहले का दो गुना हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। एक कार बैटरी में प्रयुक्त विद्युत अपघट्य क्या होता है? तो दोस्तों ये है आपके लिए सरप्राइज क्वेश्चन। इस क्वेश्चन का आंसर अपने स्कोर के साथ कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर करिए। आपने 30 में से कितना स्कोर किया अपने नाम के साथ जरूर शेयर करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, वीडियो की लिंक को अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा और चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बेल आइकन का बटन क्लिक कर लीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, आप सभी का दिन शुभ हो।